जो तेरे अंदर के साहस को पहचान लेता है, कोई तो है जो तेरे हौसलों को उड़ान देता है। छुपा के नहीं रख सकता किसी फनकार के अंदर, हर फल परिश्रमी को मैदान देता है। नमस्कार दोस्तों, मैं bhartividyasagar आज आपके सामने फिर से प्रस्तुत हुई हूँ अपने शो What Went Right में। आज जिस शख्सियत से आपको रूबरू कराने जा रही हूँ, he is the pioneer of first private film school in India. He is the 5 times world record holder, recipient of 500 awards. He is the director of the Asian Academy of Films and Television for past 24 years, taught and trained 12,000 media professionals. He is the producer of the largest number of the short films in the world, ranging from 5 minutes to 55 minutes. He is an educationist, journalist. Today, I want to welcome Dr. Sandeep Marwah. Very good afternoon, sir.
Thank you very much. Thanks a lot.
How are you?
Thank you very much, Bharti.
How are you, sir?
Fantastic. God has been very kind. Absolutely all right.
Sir, uh, you are an international acclaimed personality, founder of Noida Film City and Asian Academy of Film and Television. Most of the time, sir, हम लोग सुनते हैं कि लोग, people usually go to Mumbai, they just want to build their career and acting, and they want to uh, build their career in Film Academy. But first time I have heard कि किसी ने पूरी की पूरी फिल्म सिटी का ही निर्माण कर दिया. Was it a just, was it a planned, was it a vision, or you were just driven by the opportunity? What was that?
No, I, I think I, I will go back to 1986 when I actually thought of starting a film city in North India. मैं पहले बॉम्बे गया था। बॉम्बे में मैं एक्टिंग असाइनमेंट्स मेरे पास थे, वो करना चाहता था। लेकिन जब मैं पूरे माहौल के बीच से गुजरा तो मुझे लगा कि हिंदुस्तान के अलग-अलग कोने से, खास तौर पे उत्तर भारत से लोगों को बम्बई क्यों आना पड़ता है फिल्म, टेलीविजन और मीडिया के काम के लिए? उत्तर भारत में क्यों नहीं है कि हम लोग वहीं कुछ काम कर सकें? ये ख्याल मेरे दिमाग में बस चुका था। उन हालातों ने मुझे थोड़ा और जोर दिया और मैं बम्बई से दिल्ली वापस आ गया। जब दिल्ली आया तो मुझे लगा कि यहाँ एक फिल्म सिटी होनी चाहिए और मैंने एक फिल्म सिटी का सपना लिया। उसको मैंने एक कागज़ पे शेप दी और मैं चाहता था कि ये फिल्म सिटी दिल्ली में बने, लेकिन दिल्ली में क्योंकि 100 एकड़ ज़मीन कहीं एक साथ मौजूद नहीं थी और थी भी तो बहुत महँगी थी, तो शायद इसलिए सरकार ने कहीं पे कभी भी हामी नहीं भरी। ये मेरा सौभाग्य था कि मैं नोएडा के चेयरमैन को मिला और जब मैंने उन्हें ये प्रोजेक्ट बताया तो वो बहुत खुश हुए। उनका कहना था कि हमारे पास ज़मीन भी है और हमें नए प्रोजेक्ट्स की ज़रूरत भी है। तो शायद बहुत सारी चीज़ें एक साथ मिल गई और ये प्रोजेक्ट ने अपनी एक नई सुबह देखी। 86 में मैंने ये प्रोजेक्ट सबमिट किया 87 में ये पास हुआ 88 में में अलॉटमेंट हुई और ऑब्वियसली मुझे तीन साल लगे उत्तर भारत का पहला प्रोफेशनल फ़िल्म स्टूडियो बनाने के लिए और 10 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को हम लोगों ने Marwah Studio का उद्घाटन कर दिया। लोगों को यकीन हो गया कि फ़िल्म सिटी एक सपना ही नहीं बल्कि एक हकीकत है।
सच भी हो सकता है। Wow. Sir, I have read in one of your interview uh, in print media that you're still looking for that eight day in a week. अभी कुछ अभी अभी कुछ रह गया है करना?
<laughs>
You have been involved in so many things. आप इतना कुछ कर रहे हैं.
ये
You are educationist. You are doing so much for society. So
Yes मैं हकीकत तो ये है कि फ़िल्म स्टूडियो शुरू करने के बाद हम लोगों ने फ़िल्म स्कूल शुरू किया, उसके बाद प्रोडक्शन शुरू की, उसके बाद हम लोगों ने रिसर्च सेंटर शुरू किया, फिर उसके बाद हम लोगों ने करते करते इस तरह आज तकरीबन मैं सौ से भी ज़्यादा संस्थाओं को चेयर कर रहा हूँ और जिसमें तकरीबन 20 लाख से भी ज़्यादा लोग अलग अलग विभिन्न देशों से जुड़े हुए हैं। और ये मुझे बड़ा अच्छा सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैंने एक फ़िल्म यूनिवर्सिटी का भी सपना लिया था, जो आज वो भी पूरा होता नज़र आया है। रायपुर में हम लोगों ने फ़िल्म यूनिवर्सिटी स्थापित कर दी है। और हकीकत तो ये है कि ये एक बड़ी पुरानी कहावत मैंने बनाई थी और उसको प्रिंट करके अपने अपने दफ्तर के बाहर लगा दी थी कि मैं इस हफ़्ते भी आठवां दिन ढूंढ रहा हूँ। I am looking for eighth day in a week. ये कहने का मेरा तात्पर्य था कि कि there is no alternate to hard work, there is no alternate to continuous work working, क्योंकि क्योंकि अक्सर जब आप देखते हैं कि बहुत सारे लोग थोड़े समय में काम करने के बाद थक से जाते हैं और जो आपका मंडे टू सैटरडे का टाइम टेबल होता है वो भी वो बेचारे पूरे नहीं कर पाते। कोई लेट आना चाहता है, कोई टाइम से पहले खिसकना चाहता है। ये आदतें कुछ ऐसी थी हिंदुस्तान के अंदर जिससे सभी लोग पीड़ित थे, मैं भी था। तो मैंने ये कोटेशन बनाकर लगा दी थी, लेकिन मजे की बात है कि एक जो कोटेशन ज्यादा दिन नहीं चली, एक दो साल के बाद मुझे ध्यान आता है कि वो किसी ने बाहर से फ्रेम के समेत ही गायब कर दी थी। तो लेकिन हकीकत तो ये है कि कंटिन्यूस अगर आप काम करते रहेंगे, अगर ईमानदारी से काम करते रहेंगे, अपने प्रोफेशन के प्रति आप वफादार रहेंगे, तो आपको कोई पीछे नहीं छोड़ सकता, आप आगे की तरफ ही बढ़ेंगे।
Sir, when I look at you, the way you dress up, you're so charming. You are such a great orator. क्या मतलब इनके पीछे क्या राज है? Because whenever I see you, you are so energetic. When I whenever I meet you, I'm always like, कि, wow, he's so energetic, always running around, always think positive. That positive comes, ability comes on your face. क्या है? Is it a
देखिए, I think नहीं, मैं समझता हूँ कि सबसे पहले आपको अपने काम के प्रति मोहब्बत होनी बहुत जरूरी है। अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं, किसी भी काम में आप व्यस्त हैं, आपने चुना है, आप उसमें काम कर रहे हैं, और अगर आपकी वो पसंद का भी काम नहीं है तो कम से कम ऐसे हालात पैदा कर लेने चाहिए कि आपको उस काम से लगाव होना शुरू हो जाए।
mm-hmm.
जब आपको अपने काम से लगाव होगा तो मजे की बात है कि आपको थकावट ही नहीं होगी, और जब आपको थकावट नहीं होगी तो आप हमेशा उस फील्ड के किसी भी नए काम को करने के लिए उतने ही उत्साहित और उतने ही उत्तेजित रहेंगे।
Absolutely. Sir, एक लाख पचास हजार बहुत बड़ा फिगर है ये। People are earning their bread and butter working in your uh, media house. Still, when I see you, मैंने शायद आपको पहले भी बहुत बार कॉम्प्लीमेंट किया है, whenever I see you, you're so calm and composed. Is this natural or you have trained yourself in this way that this is just कि मेरे को इसी जेस्चर को फॉलो करना है just to impress people? Is this or is this natural?
पहले तो मैं हाँ यहाँ थोड़ा सा आपको क्लियर कर दूं कि Noida Film City आज की डेट में सबसे तेज दौड़ती हुई फिल्म सिटी है।
Mm-hmm.
ये यूपी गवर्नमेंट के लिए मैंने तैयार की थी और सौ एकड़ का ये कॉम्प्लेक्स है, पचहत्तर एकड़ आउटडोर, पच्चीस एकड़ इंडोर, पच्चीस एकड़ में सोलह स्टूडियो और सोलह स्टूडियो में से तकरीबन साढ़े तीन सौ चैनल जो एक सौ बासठ मुल्कों में प्रसारित हो रहे हैं यहाँ से चल रहे हैं।
Mm-hmm.
तकरीबन सत्रह हजार मीडिया कर्मी इस वक्त Noida Film City में आठ घंटे की तीन शिफ्ट में काम करते हैं और जो कास्केडिंग इफेक्ट है वो तकरीबन एक लाख पचास हजार लोग अपनी रोजी रोटी किसी न किसी वक्त से किसी न किसी टाइम फिल्म सिटी की वजह से कमाते हैं। ये स्टैटिस्टिक्स तो आपके सही है, लेकिन इसको मैंने पूरी क्लियरली समझा दिया है। अब रही बात ये कि तनाव की, जी यस, योगा करिए। अभी इक्कीस को ही हमारा आठवां वर्ल्ड योगा डे हमने सेलिब्रेट किया है और हमारे साथ पूरी दुनिया ने योगा सेलिब्रेट किया है। और तात्पर्य यही है योगा का कि आप इस इसकी शक्ति को पहचानिए, योगा की शक्ति को पहचानिए और यो, योगा जो शब्द है वो योग से बना है। योग का मतलब है it's amalgamation, it's a joining body, mind and soul. जब आप इन तीनों का मिलाप कर लेते हैं तो आपको अपने सोच पर, अपने शरीर पर और अपने मन पर काबू पाना आप सीख लेते हैं। और आपको इमोशंस तो खत्म नहीं हो सकती क्योंकि आपने इंसान का जन्म लिया है, लेकिन आप अपने इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। गुस्सा आया, आपने कंट्रोल कर लिया, आप परेशान हुए, आपने कंट्रोल कर लिया, आप बहुत खुश हुए, आपने उसे भी कंट्रोल कर लिया। तो ये जो कंट्रोल करने की शक्ति है ये आपको योगिक एक्सरसाइजेस से मिल जाती हैं। और शायद यही वजह है कि पूरी दुनिया में इस वक्त अगर शांति लानी है तो सबसे पहले आपको खुद शांत होना होगा और योगा इसके लिए एक बहुत बड़ा माध्यम बन चुका है।
Sir, uh, what is the vision of Marwah Films and Video Productions? Because most of the time अभी आपने इतना बड़ा प्लेटफॉर्म पे लोग काम कर रहे हैं, फ्यूचर विजन क्या है मारवा फिल्म्स और वीडियो प्रोडक्शन का?
हम लोगों ने जब स्टूडियो खोला, उसके बाद फिल्म स्कूल खोला, और जब फिल्म स्कूल के अंदर मैंने एक चीज ये समझ ली पहले ही सालों में, आज से उनतीस साल पहले, कि अगर स्टूडेंट्स को फिल्म, टेलीविजन और मीडिया में कामयाब होना है तो सबसे पहले तो उनको एक बड़ी अच्छी एम्बियंस देनी बहुत जरूरी है। तो इसीलिए जो क्लासेस चलती थी वो स्टूडियो के अंदर चलती थी कि बच्चे का कॉन्फिडेंस तीन महीने से लेकर या तीन साल आज जो भी है इतना ज्यादा हो जाता है कि वो सारे film, TV, media, art, culture से इतनी खूबसूरत तरीके से जुड़ जाता है कि कॉन्फिडेंस बन जाता है। और कॉन्फिडेंस जो है वो किसी भी जीत का एक बहुत बड़ा कारण होता है। दूसरी चीज मैंने ये समझी कि जब तक कि इंडस्ट्री इंटरफेस नहीं होगा, जब तक फिल्म, टीवी, मीडिया की इंडस्ट्री के लोगों, उनकी उनकी पहचान, उनकी जिंदगी के वाकयात, किस्से, उनकी अपने एक्सपीरियंसेस अगर हम नहीं बांटेंगे बच्चों के साथ, तो ये लोग बच्चे जो हैं कमजोर रह जाएँगे। और तीसरी बात जो मैंने समझ में आई मुझे कि जब तक इनके हाथ से हम फिल्म प्रोडक्शन नहीं करवा लेंगे, ये आ, आ, सिर्फ बातों से, चौक एंड टॉक से काम नहीं चलेगा। तो हमने पहले ही बैच से Marwah films and video production का निर्माण किया और इस Marwah films and video production ने हमारे एएफटी के स्टूडेंट्स को ये मौका दिया कि वो मारवा स्टूडियो को इस्तेमाल करते हुए और सारा इक्विपमेंट इस्तेमाल करते हुए जो कुछ सीखा है उसके बतौर तौर तरीकों को समझ समझते हुए एक्चुअल फिल्म मेकिंग जो है वो यहाँ पर फ्लोर पे करे। और तब production Marwah films and video production सामने आया और बहुत सारा टाइम, समय, लेबर, रिसोर्सेज, फंड्स हम लोगों ने स्टूडेंट्स के ऊपर लगाया। हमारे बच्चों को फ़िल्म बनाने के जो प्रैक्टिकल तौर और तरीके थे, यानी कि हर बच्चे को मौका मिलता था फ़िल्म में काम करने का, और वही प्रथा आज तक चली आ रही है। और ऐसा हो जाता है कि under Marwah Films and Video Production we are making something like probably more than hundred short films a year.
Wow, beautiful.
सौ से भी ज्यादा फ़िल्मों का निर्माण एक साल में होता है, जिसमें तकरीबन सभी स्टूडेंट्स को अपने अपने डिसिप्लिन के हिसाब से, चाहे वो डायरेक्टर्स हैं, चाहे वो प्रोडक्शन देख रहे हैं, चाहे सिनेमाटोग्राफी सीखी है, चाहे डायरेक्शन सीखी है, चाहे लाइटिंग सीखी है, चाहे एडिटिंग और ग्राफिक्स और एनिमेशन सीखी है, उन्हें वो अपना रोल एक्चुअल में अदा करने का एक बहुत खूबसूरत मौका मिल जाता है।
So, as a Sandeep Marwah, you are a well-noted film producer, won President's National Award and well recognized by, by the national and international uh, fraternity. So, lots of lots of expectations from people. जो भी आपको देखता होगा उसकी एक उम्मीद रहती होगी आपको देखने के बाद, लेकिन यही उम्मीद जब आप अपने परिवार में वापस जाते हैं, when you go back to your wife, when you go back to your friends, तो ये संदीप मारवा एक प्रोफेशनल संदीप मारवा से एक नॉर्मल संदीप मारवा कैसे बन जाता
<laughs> जी नहीं, फ़र्क तो है, क्योंकि जब मैं दफ्तर में हूँ तो मैं एक प्रोफेशनल हूँ, मैं, मैं एक इंस्टीट्यूशन का प्रेसिडेंट हूँ, एक फिल्म स्टूडियो का प्रेसिडेंट हूँ, मैं कई कल्चर फोरम का चेयरपर्सन हूँ, और इस इन सारी चीज़ों को दिमाग में रखते हुए मुझे यहाँ पर अपना समय व्यतीत करना है। लेकिन मेरी एक आदत है कि बहुत ज़्यादा बदलाव तो नहीं आता, लेकिन ये ज़रूर है कि जब दफ्तर छोड़ देते हैं तो उसके बाद कम से कम दफ्तर की बात घर में ना करें तो बेहतर होता है, क्योंकि दफ्तर की परेशानियाँ अलग होती हैं, घर की बात अलग होती है। तो दो चीज़ों को मिक्स ना किया जाए तो वो बेहतर है। और फिर उस समय में आप अपने बच्चों की बात कर रहे हैं, अपने घर की काम की बात कर रहे हैं, अगले दिन होने वाली पार्टी की बात कर रहे हैं, तो आपको ये एक, एक लाइन, जबकि ये बड़ी बड़ी एक माइल्ड, बड़ी एक पतली सी लाइन होती है, लेकिन ये लाइन आपको क्रिएट करना ज़रूरी है, क्योंकि दिन भर की थकावट और दिन भर की सोच और कई लोगों को मिलने के बाद, कई चर्चाओं में भाग लेने के बाद, कई इवेंट्स में भाग लेने के बाद जब आप घर पहुंचे तो घर जो है वो भी एक शांति का प्रतीक होना चाहिए, एक सुख का कारण होना चाहिए और पूरे माइंड और बॉडी को एक रिलैक्सेशन मिलना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है और मैं इसमें पूरी इस बात में विश्वास करता हूँ।
है?
एब्सोल्युटली सर पहली मोहब्बत क्या है? काम या वाइफ
अरे <laughs> दोनों ही साथ साथ, दोनों साथ साथ बराबर दोनों जी बिल्कुल बिल्कुल, मेरा परिवार भी और मेरा काम भी।
दोनों साथ साथ दोनों बराबर चलते हैं। Okay sir sir you are so good to hear that sir you are an educationist you are promoting Bharat Vikas Parishad में भी आप कहीं बहुत सारी एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करते हैं। सो यंगस्टर्स के साथ आपका बहुत ज्यादा आप मिलना जुलना है सिंस आपके पास आपके इंस्टीट्यूट में जितने भी लोग आ रहे हैं सब यंगस्टर्स हैं। लेकिन सर जब आप डिस्ट्रैक्शन की तरफ जाते देखते हैं उसी यंगस्टर्स को when they are not living the real life rather they are living a fabricated life वो रियल लाइफ को ज्यादा जीना चाहते हैं as compare to real life तो वो चेंज आपको क्या लगता है क्या कैसे कर पाएँगे? As a as as a Sandeep Marwah आपको लगता है कि आप कोई चेंज उनकी लाइफ में लेकर आ पाएँगे? बिकॉज़ यही ये फ्यूचर डिवीजन है हमारे इंडिया का but they are not actually living a real life they are living a real life what do you want to say about
हकीकत तो ये है, हकीकत तो ये है कि जब हम लोगों ने फिल्म स्कूल शुरू किया किया था तो मैं कम से कम उतने लोगों की जिम्मेदारी तो ले सकता हूँ जो लोग मेरे पास मेरा हाथ पकड़कर मेरे इंस्टीट्यूशन में पढ़ने के लिए आते हैं। मैं पूरे देश का और पूरे भारत का कैसे जिम्मा उठा सकता हूँ, मैं इतना छोटा सा आदमी हूँ। लेकिन यस, जिन स्टूडेंट्स ने मेरे यहाँ पे एडमिशन लिया है उनके अंदर मैं ये देखता हूँ कि उनके अंदर बदलाव आ जाए। अगर वो कमजोर हैं तो उनको उभारा जाए, अगर वो अच्छे हैं तो उनको उससे भी ज्यादा खूबसूरत बनाया जाए। और खूबसूरती जो है वो सिर्फ चेहरे से नहीं, मन से होती है। और इसीलिए हम लोगों ने, हमारी एक संस्था है World Peace Development and Research Foundation, जिसके अंतर्गत हम लोग हर इवेंट को, यहाँ हर प्रोग्राम को, हर क्लास को जोड़ते हैं और उसका एक मकसद होता है love, peace and unity through art and culture. हम लोगों ने ये, ये तय किया था कि ये एक एकमात्र ऐसा फिल्म स्कूल है पूरी दुनिया के अंदर जहां पर स्पिरिचुअलिटी जो है, आध्यात्मिकता जो है, वो पढ़ाई के साथ जुड़ी हुई है। और यही वजह है कि स्टूडेंट भले तीन महीने के लिए आया हो, चार साल के लिए आया हो, वो आध्यात्मिकता जो है, वो जो जिंदगी की सच्चाई जो है, वो उस सीखता है, उसे समझता है, उसे अपनाता है और, और यहाँ रहते रहते ही उसके अंदर एक बहुत खूबसूरत बदलाव आ जाता है। और इसका रिजल्ट मुझे कैसे पता चलता है? जब तीन महीने के बाद ही स्टूडेंट के पेरेंट्स मेरे पास आ जाते हैं और मुझे कहते हैं कि भाई आपने हमारे बच्चों को क्या खिला दिया है कि इनके अंदर एक इतना बड़ा बदलाव हम देख रहे हैं, इनके संस्कार बदल गए हैं, इनकी सोच बदल गई है, इनका काम करने का तरीका बदल गया है। और शायद ये मेरे लिए सबसे बड़ा सर्टिफिकेट होता है कि जब मैं ये बदलाव, एक अच्छा बदलाव जब अपने स्टूडेंट्स में देख लेता हूं तो मुझे लगता है कि इसके बाद पढ़ाई तो ये पढ़ ही लेगा।
सर लाइफ में बहुत सारे मोमेंट्स आते हैं हम लोगों के। कई बार बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। What was the most saddest moment of your life जब आपको लगता था नहीं बस अब और कुछ नहीं चाहिए। I just want to leave everything और कुछ कभी ऐसा मोमेंट आया जब वो नेगेटिविटी अंदर आई कि आपको लगता था नहीं मेरे को नहीं लगता है कि I want to pursue with this रोक देना है रोक देना है।
तो अगर काम के प्रति आप पूछेंगे तो शायद कभी भी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि मैंने हमेशा ये सोचा है कि जो हर अड़चन है वो अपने आप में एक इम्तिहान है अगली क्लास में जाने का। अगर आप इम्तिहानों को, इन हालातों को, इन वाकयात, किस्सों को ज़िंदगी के जो अनफोर्सीन सर्कमस्टेंसेस हैं, अगर इनसे टूट जाएँगे तो आप कभी भी ज़िंदगी में आगे बढ़ नहीं पाएँगे, आप किसी भी मकाम पे नहीं पहुँच पाएँगे, किसी भी चोटी को नहीं छू पाएँगे। किसी भी पहाड़ पे चढ़ने के लिए कई कंकरों के ऊपर से गुजरना पड़ता है। ये हर आदमी को तय कर लेना चाहिए और शायद मैंने भी सोच रखा था। लेकिन जहाँ तक पर्सनल लेवल की बात आती है, ज़िंदगी के दो ऐसे वाकयात रहे हैं जहाँ ज़िंदगी जो है वो एकदम आकर ठहर गई थी। जब मैंने अपनी माताजी को खोया था और जब मैंने अपने पिताजी को खोया था, वो दो वक्त ऐसे थे जहाँ लगता था कि ज़िंदगी ठहर गई है और ज़िंदगी का मकसद जो है वो बदल गया है। लेकिन क्योंकि हमारे ही माता पिताजी के, हमारे फादर मदर ने हमें बहुत अच्छे संस्कार दिए हुए हैं, तो शायद यही वजह थी कि उन हालातों से भी मैं निकल के ऊपर आया और हम लोगों ने पहले से भी ज़्यादा सच्चाई, सफाई, ईमानदारी से और मेहनत से काम किया, ताकि हम लोग Marwah स्टूडियो का, AFT का, या जो उनकी दी हुई सीखें हैं उनका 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 नाम रोशन कर सकें और लोग फख्र से कहें कि भाई sandeep marwah Marwah साहब का बेटा है। तो ये ये जनून, ये प्रण, ये कसम जो है, ये खानी बहुत ज़रूरी है।
सर कुछ साल पीछे आपको लेके चलती हूँ आपकी ज़िंदगी के। अभी अभी आपको देख के a well dressed man called Sandeep Marwah, everyone knows him, है ना? आपकी फिल्म प्रोडक्शन में है, फिल्म सिटी में है, एम्बेसडर है, बहुत एजुकेशनिस्ट है, जर्नलिस्ट है, so many tags and so on. लेकिन सर एक sandeep marwah कॉलेज स्टूडेंट, कोई भी आपका बैकग्राउंड नहीं जानता है, किसी को नहीं पता कि आपका, आपकी यंग एज में sandeep marwah कौन था। आज sandeep marwah जो इतनी लेविश लाइफ जी रहा है, ये लेविश लाइफ उसने अपने लिए बनाई है या ये लेविश लाइफ में ही से ही आया है, वही गोल्डन स्पून के साथ ही आया, किसी को नहीं पता ये बात। sandeep marwah कौन है? अ वेल वर्स्ड पर्सन, ठीक है, who is, who dress up very well, उस, जिनके पास में सब कुछ है लाइफ में, who is living his life beautifully with, with everything in his life. वो sandeep marwah को जरा याद करके बताएँ जिसके, जिसने अपनी शुरुआत की थी। कुछ साल पहले पन्ने पलट के देखते हैं।
देखिए, हम जब छोटे थे तो हमें यही पता चला था कि उन्नीस में भारत का विभाजन हुआ और बहुत सारे लोगों को, लाखों लोगों को हिंदुस्तान के वेस्टर्न पार्ट से भागकर ईस्टर्न पार्ट यानी कि दिल्ली तक आना पड़ा। उसमें हमारे फादर भी थे, जिन्हें, जिन, जिनको अपनी सारी प्रॉपर्टी, तन, मन, धन, पैसा, पदार्थ, मान, मर्यादा, इज़्ज़त सभी कुछ तो वहाँ रह गया। और वहाँ से जब फादर, ये सभी लोग अपनी जान बचाकर वहाँ से भागे थे, क्योंकि कुछ ऐसे राइट्स हो गए थे जहाँ पर हत्याएँ हो रही थी, एक दूसरे को मारने तक की नौबत आई हुई थी। इन हालातों से बच के जब वो दिल्ली पहुँचे तो उनकी जेब में सिर्फ़ दो सौ रुपए थे और मेरे पिताजी ने दो सौ रुपए से अपना काम शुरू किया। और शायद जब हम उनकी बातें सुनते रहे तो शायद कोई ऐसा काम नहीं था, चाहे वो साइकिल पे सामान बेचने की बात थी, चाहे छोटी दुकान लगाने की बात थी, क्योंकि सर्वाइवल था, सर्वाइवल ऑफ़ द फिटेस्ट था। उस वक्त पर ये नहीं देखा जा रहा था कि मैं बहुत बड़े घर का लड़का हूँ और मैं क्यों ये साइकिल पे माल सप्लाई करने किसी के घर जा रहा हूँ। उस वक्त ये था कि सर्वाइवल बहुत है कि फैमिली यहाँ आ चुकी है, उनके बड़े भाई को गोली लग चुकी थी, वो वहीं उनको पेशावर में मार दिया गया था। तो बड़ी फैमिली हताश थी और फ्रीडम फाइटर के नारे लगने से फैमिली का घर नहीं चल सकता था। तो और कोई सपोर्ट नहीं थी उस वक्त कहीं से भी। जब तक कोई सपोर्ट भारत सरकार से मिलती उन दिनों में, तब तक जीना जो है वो बड़ा मुश्किल था। तो ये सारी कहानियाँ हमने बचपन में सुनी अपने पिताजी के मुँह से। तो वो जो जज्बा था काम करने का, वो हमने उनसे सीखा कि हर पल हर समय मुसीबत का सामना करने के लिए आप तैयार खड़े रहिए, किसी भी मुसीबत से मत डरिए। और धीरे धीरे करके मेरे फादर ने एक छोटा मकान बनाया, फिर थोड़ा बड़ा मकान बनाया, फिर छोटी गाड़ी ली, फिर बड़ी गाड़ी ली। और उन्होंने हकीकत में मुझे जो जितना मैं, मुझे समझ आती है और जितना मुझे याद रहता है कि उन्होंने अपने सारे सुख और आराम सेक्रीफाइस करके
Yes sir.
उन लोगों ने हमें पढ़ाया होगा।
I am so sorry sir, I truly
क्योंकि वो वो जब समय हम सोचते हैं, अभी देखिए आपने कश्मीर फ़ाइल देखी होगी, आपने अफ़गानिस्तान देखा होगा। अभी जो इतनी बड़ी लड़ाई हुई अफ़गानिस्तान की, सिविल वॉर जैसा हो गया था, वो जो सीन है, वो सीन सामने आँखों के आते हैं कि यही सीन उन्नीस सौ सैंतालीस में रहे होंगे। और कितनी लोगों को तकलीफ़ रही होगी, किस तरीके से हवाई जहाजों पे लटक लटक के लोगों ने जाने दे दी, लेकिन वो भागना चाहते थे। तो ये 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 चीज जब आप सुन लेंगे और आपके दिल और दिमाग में जब ये बातें बैठी होंगी तो आप सोचिए कि आप कितने नेशनलिस्ट होंगे, कितने भारतीय होंगे और कितना आपको अपने देश से प्यार होगा और आपको अपने काम से प्यार होगा और आपको भी होगा कि मेरे साथ-साथ मेरे देश के बाकी लोग भी कामयाब हों। तो हम लोगों ने एक बहुत अच्छी चीज सीखी कि कामयाबी तभी मिलती है जब आपके अपने आसपास के लोगों को भी आप कामयाब देखें, उनको भी अपने साथ लेके चलें। और ये सारी चीजें हमने, ये सारे संस्कार, ये सारी अच्छी बातें हमने अपने फादर से सीखी। और मुझे लगता है कि इन हालातों में जब कोई भी बच्चा बड़ा होगा तो मैं समझता हूं कि उसके अंदर भारतीयता जो है वो कूट कूट के भरी होगी और शायद वही sandeep marwah एक नेशनलिस्ट जो है वो तैयार हुआ था। और बाकी पैसा तो आने जाने वाली चीज है, और क्योंकि फादर चाहते थे कि उन, उनकी अपनी फैमिली, उनकी एक्सटेंडेड फैमिली, उनके भाई का परिवार, उनकी बहन का परिवार, उन्होंने मेरे ख्याल से, मैंने उन्हें कभी भी एक रुपया भी वेस्ट करते नहीं देखा होगा, क्योंकि वो हमेशा ये चाहते थे कि अगर पैसे थोड़े बच जाएं तो मैं ये कर लूंगा, थोड़े पैसे बच जाएं तो मैं वो कर लूंगा। और यही शायद आदतें आज हमारे बीच में भी सम्मिलित हो चुकी हैं। और हम भी चाहते हैं कि हमारे साथ काम करने वाले, हमारे साथ उठने बैठने वाले, हमारे दोस्त, यार, रिश्तेदार, सभी लोग कामयाब हों और पूरा बसेरा लेकर आदमी आगे चले, उसी में ज्यादा खुशी है।
सर, पॉजिटिविटी सबको दिखाई देती है, लेकिन कोई एक कमी हम सब में होती है जो सिर्फ हमें पता होती है, है ना? We always get scared of that one कमी कि हमें वो सिर्फ मुझे पता है, मेरे सामने वाले को नहीं पता। आप क्या बताना चाहेंगे? होगी एक, एक कमी अपनी?
नहीं, बात कमी की पता नहीं कमी है कि क्या है कि पित पर पूत नस्ल पर घोड़ा, बहुत नहीं थोड़ा थोड़ा।
तो थोड़ा थोड़ा।
हमने अपने पिताजी को, we always seen him a very kind man, कि उनके पास जब भी कोई आया उन्होंने कभी भी ना नहीं की, भले खुद नमक से रोटी खा ली हो। तो वो इस किस्म के इंसान रहे। शायद वही आदतें कुछ हमारे अपने परिवार में भी सब में आ गई, चाहे मैं हूं चाहे मेरे दोनों ब्रदर हैं, कि हम लोगों ने हमेशा ये कोशिश की कि अगर किसी ने हाथ पसारा है, किसी ने समय मांगा है, किसी ने कुछ भी अगर चाहा है, तो हम लोगों ने भले ही अपनी फैसिलिटीज को क्यों ना काटा हो, लेकिन हम लोग हमेशा मदद के लिए आगे बढ़े हैं। तो कई बार, और आज के इस युग के अंदर, स्पेशली ये कलयुग में, शायद ये क्वालिफिकेशन ना होकर डिस्क्वालिफिकेशन गिनी जाती है। <laughs>
No no sir, it's a qualification and we all admire you for this. Sir चलिए थोड़ा सा अच्छा मूड करते हैं, थोड़ा सा शायद मैंने आपको अपसेट कर दिया।
नहीं नहीं बिल्कुल
Sir, what what is your favorite color? Because most of the time I see you wearing blue, grey and black. So what is your favorite?
देखिए क्योंकि देखिए मैं सरकार का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। सरकार ने मुझे तीन चार बहुत महत्वपूर्ण डेजिग्नेशन दे रखी हैं। मैं मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ National Federation of Tourism and Transport Cooperatives of India Limited, Ministry of Agriculture से जुड़ा हूँ। मैं नेशनल चेयरमैन हूँ मीडिया और एंटरटेनमेंट का मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर में। मैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में एडवाइजरी बोर्ड पर हूँ ए आई सी टी के अंदर। और बाकी जो कसर बची थी वो मैं चांसलर हूँ एक यूनिवर्सिटी का।
Mm-hmm.
तो जब ये सारी बातें होती हैं तो ये प्रोटोकॉल आ जाता है और प्रोटोकॉल के अंदर सबसे बड़ी बात तो यह है कि आपको तमीज़ और तहजीब के दायरे में हमेशा रहना पड़ता है और उसमें साफ सुथरे कपड़े पहन के बैठना एक बहुत बड़ी बात होती है और शायद सूट उसका एक हिस्सा होता है। और यही वजह है कि आप हमेशा मुझे फॉर्मली
Sir, color, favorite color. What is your favorite color?
जी जी और इन जब वही कह रहा हूँ फॉर्मली सूट में देखेंगे और जो कलर आ जाते हैं वो या तो ब्राउन देखेंगे या डार्क ब्राउन या ब्लू देखेंगे, नेवी ब्लू देखेंगे या ब्लैक देखेंगे। शायद मेरे को मुझे लगता है आदमियों के कपड़ों में यही कलर जो है वो खत्म हो जाते हैं, इससे ज्यादा अब लाल नीले पीले पहनने की तो स्टेज निकल चुकी है। <laughs>
Sir, what is your favorite song? जब अकेले बैठते हैं और कुछ गुनगुनाना चाहते हैं, कुछ ऐसा जब सिर्फ sandeep marwah, जहाँ पे कहीं कोई बिजनेसमैन नहीं है, जस्ट एज एन पर्सन, कोई एक सॉन्ग जो आप गुनगुनाना गुनगुनाते हैं या गुनगुनाना चाहते हैं।
नहीं है, बहुत सारे, बहुत सारे गाने हैं, ऐसी बात नहीं। और जनरली क्योंकि मैं खुद मोटिवेटर हूँ और मैं, मेरी जिम्मेदारी है, मेरे साथ हजारों बच्चा जुड़ा हुआ है और मुझे लगता है कि उन्हें हमेशा मुझे प्रोत्साहित करना है। तो ऐसे बहुत सारी बातें और गीत जो हैं वो होने चाहिए जो आपको भी प्रोत्साहित करें और लोगों को भी प्रोत्साहित करें। और कई बार तो ऐसा होता है कि लोगों को पढ़ाते पढ़ाते आप खुद मोटिवेट हो जाते हैं कि विभासित कर गगन भूतल, तिमिर को ज्योति देता चल, निराशा के अंधेरे को मिटा दे ले प्रभंजन बल, कहीं पूनम अमावस्या, कहीं उलझन, कहीं फिसलन, कहीं कांटे, कहीं पहरा, कहीं पहरा कटिल बंधन, यहाँ प्रतिकूल है सब कुछ, कहीं मरुस्थल कहीं बादल, मगर तू मुस्कुराता चल, दिशाएँ हो उठे उज्जवल, मगर तू मुस्कुराता चल, दिशाएँ हो उठे उज्जवल। अगर आप अपने मुसीबतों के आगे खुशी जाहिर रखेंगे तो मुसीबतें भी जो हैं वो पिघल जाती हैं और आप अपना अगला कदम आसानी से उठा सकते हैं।
बहुत खूब सर। सर लास्ट क्वेश्चन पूछना चाहूँगी, what is the best time for your day? मतलब अगर आप पूरा दिन जब आप सोचते हैं, when you plan out your day, so what is the best time for you in a day?
देखिए, मैं आई थिंक मैं जब तक मैं अपने दफ्तर में हूँ, मैं बहुत सारी क्रिएटिव चीज़ें सोच लेता हूँ। ये शायद ऊपर वाली की बड़ी मेहरबानी है कि रोज़ मेरे पास कुछ ना कुछ नए आइडियाज़ होते हैं। और मेरे, मैं क्या है, मैं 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 तो कर्मयोगी हूँ। मैं आइडियाज़ को सिर्फ़ दिमाग में नहीं रखता, उसी वक्त मैं उनको पेपर में उतारता हूँ और उसके साथ मैं किसी ना किसी संस्था को जोड़ देता हूँ। और यही वजह है कि शायद अब तक मैं सौ से भी ज़्यादा संस्थाएँ अपने लिए क्रिएट कर चुका हूँ और करीब सौ से भी ज़्यादा संस्थाएँ लोगों के लिए क्रिएट कर चुका हूँ। और you have to be creative, you have to be innovative, you have to think out of box, तभी आपका सर्वाइवल भी है आज के इस कंपटीशन युग के अंदर। और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, आपको अपने काम को अपग्रेड करके रखना है। ये ये मेरी आदत है क्योंकि uh, मैं क्वालिटी कंट्रोल में बहुत विश्वास करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि हर नया दिन एक नई सोच के साथ, एक नए काम के साथ, एक नई उपज के साथ, एक नई अपग्रेडेशन के साथ होना चाहिए। कुछ नया करिए, कुछ बड़ा करिए, कुछ अच्छा करिए, तभी जाकर आप सर्वाइव कर पाते हैं और आगे बढ़ पाते हैं।
So thank you so much. I wholeheartedly congratulate you for all your awards and achievements. और एक चीज के लिए जो मैं बहुत ज्यादा congratulate करूँगी आपको और शायद जो मैं मिस कर गई बताना, you are the youngest Chief Scout of India. I think before you, only the President of, of India held this uh, position, if I am not wrong.
Vice Vice President of India.
So, uh, yeah, Vice President of India. So I truly, truly congratulate you for all your achievements and all your awards. And thank you very much for this time, sir.
Thank you very much. आप लोगों का इतना आशीर्वाद है कि अभी आपसे बात करने से पहले ही मुझे वेनेजुएला की एम्बेसडर आई हुई थी। उन्होंने अभी मुझे मेरे छः साल जो वेनेजुएला की कल्चर फोरम है उसको चेयर करने का उन्होंने मुझे अभी सम्मानित किया है। मैं बहुत खुश हूँ कि आज उस तमाम कड़ी में एक हमारा अवार्ड और जुड़ गया।
Congratulations, sir. Truly congratulations. I truly congratulate you for everything. And thank you very much, sir. You are a biggest source of energy. ऐसी ही एनर्जी को सर सर्कुलेट करते जाइए। इन यंगस्टर्स को सर आप जैसे लोगों की जरूरत है, बिकॉज़ नेगेटिविटी तो स्प्रेड करना बहुत आसान होता है, but there are only few people who are spreading positivity with this positive gesture, sir.
Thank you very much Bharti. इतना ही कहना चाहता हूँ कि जिस ओर चले हम मस्ती में, झुक जाए उधर अंबर भूतल, आजाद वतन के बाशिंदे, हर गीत हमारा है बादल। विविध प्रांत है अपनी अपनी भाषा के अभिमानी हम, लेकिन सबसे पहले दुनिया वालों हिंदुस्तानी।
Beautiful, sir. Jai Hind, sir. Truly appreciate it.
Thank you.
Thank you.